बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार राजगीर मलमास मेला धर्मसभा को संबोधित करते हुए बेंगलुरु में महागठबंधन के बैठक का प्रेस कॉन्फ्रेंस छोड़ने के उपाय पर पर्दा उठाते हुए कहा कि मुझे राजगीर के मलमास मेला में शिरकत करना था, इसलिए हमने बेंगलुरु में प्रेस कॉन्फ्रेंस को छोड़कर आना पड़ा। हम लोग महागठबंधन पूरी तौर पर एक साथ हैं और देश हित में काम करेंगे। उन्होंने कहा कि 2024 में महागठबंधन का बहुत अच्छा रिजल्ट आने वाला है। हम लोग की ताकत को देखते हुए एनडीए की हालत खराब हो गई है। मुख्यमंत्री ने कहा कि केंद्र सरकार का मीडिया पर पूरी तरह से नियंत्रण है। 2024 में जब भाजपा से मुक्ति मिल जाएगी तो मीडिया लोग पूरी तरह से स्वतंत्र रूप से काम कर पाएंगे। उन्होंने भाजपा पर चुटकी लेते हुए कहा कि कुछ लोग पुजारी बनकर समाज में भ्रम फैलाने का काम कर रहे हैं। ऐसे पुजारियों से आप लोग सावधान रहें और ध्यान रखें।
अभी मीटिंग में आया है तो जो पार्टी नोन है उसी का है। अब बाकी अभी कोई पार्टी बना है ऐसे ऐसे लोगों को बुला करके बोलिए किसको किसको, हमने किसी को निकाल दिया, हम तो चाहते ही नहीं थे, आ गया तो हम काहे नहीं रखे, हम के ज्वाइन करिए या बाहर जाइए।
2024 में नरेंद्र मोदी चले जाएंगे।
नहीं तो जहाँ मीटिंगवा होने वाला था कहता हमको भी रहने दीजिए, तो जो मीटिंग होता सब जाके उसको कहता था मोदी साहब।
मतलब आपने जिनको निकाला उनकी भर्ती वो लोग कर रहे हैं।
पहले कि एक एक आप जोन सोच न लीजिए, हम तो बता चुके हैं आप लोगों को, कुछ लोग तो रहता ही ना ऐसा, इसलिए हम लोग एकजुट हैं और मिलजुल करके बाकी सब लोगों से बात हो गई, अच्छा रहा। और तो हमको आना था, देखा हमारा मन था राजगीर का ऐसा लग रहा था आने का, इसी के चलते हम चले। अब आज हम सुबह आना चाह रहे थे, तो जो हेलीकॉप्टर मंगवाए तो हम समझे रात में हेलीकॉप्टर आ जाएगा, लेकिन नहीं आया, अभी आया, इसलिए देर हो गया। तो हमको तो अफसोस उसी का हुआ।
2024 का रिजल्ट क्या होगा
बाय रोड आने में जरा आने वाले लोगों को दिक्कत होती है।
सर? 2024 का रिजल्ट क्या होगा नरेंद्र मोदी साहब?
बहुत अच्छा रिजल्ट होगा, एक बात खूब बढ़िया से जानिए। और देख रहे हैं ना हालत उन लोगों की कितनी खराब है, इसीलिए ना जो कर रहे हैं वो सब काम, तो जो हम लोग जितना काम कर रहे हैं उसी से परेशान है लोग, तो और कुछ कुछ कर रहे हैं, लेकिन अभी तो मीडिया पर कब्जा है उन लोगों का ना, तो इसीलिए ना प्रचार करेंगे। हम तो आपको कह चुके हैं कि इस बार 24 के बाद आप लोग फिर स्वतंत्र होकर के एक एक बात लिखिए।
ठीक है।
Thank you sir, thank.
आज आने का मौका मिला, और कल तो अनेक पार्टियों की मीटिंग थी, तो वहां का मीटिंग होके चल दिए। आज कह रहा है कि वो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रहा था उसमें थे ही नहीं, तो हम ही तो कह के सब बात मानिए लिया है सब, और वहां से उठ के हम चले आए यहाँ। इसलिए कि मेरी इच्छा राजगीर की हो रही थी ना, कि हमको मन था कि हम राजगीर, देर हो रहा हमको, तो इसीलिए हम आ गए हैं और कोई बात नहीं है। इसलिए पूरे तौर पर हम लोग साथ हैं और देश के हित में और सब लोगों के हित में, समाज के हर तबके के उत्थान के लिए, और प्रेम और भाईचारे का भाव रहे और पूरे तौर पर विकास का काम चलता रहे, तब देख न रहे।